Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हैं सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो हमारे प्यारे इंटरमीडिएट वाले जितने भी बच्चे हैं, सर हम लोग जनवरी में एग्जाम दे रहे हैं एंड सर एक बात बताए, हमको जब पहले एग्जाम लग रहा था, हमारा एग्जाम नवंबर में है और फिर जनवरी में हो गया, तो हमने ये सोचा था कि सर है ना हम बहुत सारे रिवीजन कर लेंगे और भाई साहब हम लोग बहुत सारा रिवीजन करेंगे, कम से कम पाँच छः बार रिवीजन हो जाएंगे। बट सर क्या बताएं ना सर, जो भी प्लान किया था वो तो हुआ ही नहीं। आज तक प्लान किसका सक्सेसफुल हुआ है? गोवा का प्लान कितनी बार किया होगा और सब कैंसिल हो जाता है। तो एक बात बताऊं, पढ़ाई का प्लान भी ऐसे हुआ है क्या? चलो कोई बात नहीं, हम आज अपन बात करने वाले, मैं आपको सोचा बहुत दिन से मैं आपसे मिला नहीं हूं, तो मैंने सोचा चलो ना आपसे बात करते हैं थोड़ा। तो आपके प्रिपरेशन से रिलेटेड जनवरी 2025 से रिलेटेड अपन बात करेंगे। बहुत सारे बच्चे ऐसे बोल रहे हैं कि जैन 25 में पेपर डिफिकल्ट आएंगे क्योंकि हमको ज़्यादा टाइम मिला इसके लिए। आंसर इज ऐसा कुछ नहीं होता खजूर, ऐसा कुछ नहीं होता। अगर ऐसा होता तो फिर अकाउंट का पेपर है वो सबसे डिफिकल्ट आना चाहिए, क्योंकि उसके लिए तो आपको छह महीने मिलते हैं, तो सबसे ज्यादा डिफिकल्ट वही आना चाहिए, पहला पेपर वही होता है। तो ऐसा नहीं होता है, तो don't worry about that guys. देखो जनवरी 2025 में आप एग्जाम दे रहे हैं और अभी आपने क्लासेस वगैरह कंप्लीट कर रखी होगी, अभी आप रिवीजन का टाइम चल रहा होगा, अभी भी आपके पास सफिशिएंट टाइम है, ये मैं बता दूं। अगर आप सीरियसली उसको लेते हैं तो, अगर आप 100% अपना देना चाहते हैं और सीरियसली पढ़ाई को लेते हैं तो अभी भी आपके पास सफिशिएंट टाइम है। इस टाइम में भी आप रिवाइज करके आराम से पास हो सकते हैं। तो अब एक चीज समझना, आपको स्टडी जो करना है उसमें ध्यान रखना है एटलीस्ट तीन बार तो रिवीजन होना ही चाहिए। तीन बार मतलब एक बार क्लास हो गई थी, उसके बाद में एक बार आपने एग्जॉस्टिव रिवीजन किया, दूसरी बार आपने रिवाइज किया और तीसरी बार एग्जाम से पहले। अगर और भी ज्यादा रिवाइज हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, बट एटलीस्ट दो बार आपका अच्छे से रिवीजन हुआ है और उसके बाद एग्जाम से एक दिन पहले वाला, तो एटलीस्ट आपके तीन रिवीजन हुए हैं। अगर तीन रिवीजन होते हैं आराम से आप क्लियर कर जाओगे एग्जाम को। उसके बाद में एक चीज समझना, हमेशा ध्यान रखना आपको मटेरियल कौन सा फॉलो करना है, क्योंकि ये ऐसा टाइम है जब आपको बहुत सारे आपके दोस्त मिलेंगे लाइब्रेरी में और बोलेंगे अरे है ना ये टॉपिक तो उस बुक में अच्छा है, ये टॉपिक तो उसमें अच्छा है। मैं बताऊं उसमें मत पड़े रहना। आपने जो मटेरियल पहले से फॉलो किया है, जो आपको क्लासेस में मटेरियल दिया गया है, जो प्रोफेसर से आपने पढ़ाई की है, उन्होंने जो मटेरियल दिया है वो बेस्ट है। जस्ट फॉलो दैट, उसको आप अच्छे से फॉलो करो, अच्छे से पढ़ो करके जैसा सर ने बोल रखा है वैसे आपको फॉलो करना है। तो अगर मैं डीटी की बात करूं तो डीटी में आपको क्या करना है, अगर मैंने आपने मेरे से क्लास ली थी तो आपको पता है डीटी में हमने क्लास में लिखा था, तो जो आपके क्लास नोट्स रहेंगे वो क्लास नोट्स को आपको अच्छे से पढ़ना है। क्या सर हमको कॉम्पैक्ट देखना चाहिए? देखो अगर आप क्लास नोट से पढ़ रहे हैं तो there is no need to look the compact. कुछ टॉपिक आपको कॉम्पैक्ट से पढ़ाए थे, जैसे टीडीएस टीसीएस आपको मैंने कॉम्पैक्ट से पढ़ाया था, तो वो आप कॉम्पैक्ट से देख लीजिए। बट अगर जो टॉपिक मैंने आपको क्लास में लिखवा के कराए हैं ना वो बहुत बढ़िया है। वो लिखा हुआ जो नोट्स है वो आपको याद आ जाएगा कि अच्छा सर ऐसा होगा ये होगा। अब उसके साथ में क्लास के नोट्स के साथ में आपको क्या करना चाहिए, तो क्लास के नोट्स के साथ में आपको कंपाइलर करना है, तो जो आपका कंपाइलर है वो कंपाइलर आपको करना है। तो क्लास का नोट्स और कंपाइलर आपको अच्छे से करना है। कंपाइलर मैंने दे रखा था। अब एक बात समझना सर, जब अपन पहली बार पढ़ने लगते बैठते हैं ना तो हमको लगता है सब नया नया, सर कुछ भी, सब कुछ भी याद नहीं रहता, सब भूल जाते हैं। तो ऐसा होता है सर, सबके साथ होता है या हमारे साथ ही हो रहा है? राइट आंसर सबके साथ होता है। अगर आप पहली बार जब देखते हो तो आपको लगता है कि यार ये तो नया नया है, कुछ पता ही नहीं चल रहा है कहाँ से आया है। तो मैं बताऊं, ये सबके साथ होता है, ज़्यादा स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है। अब आपको क्या करना है, उस टॉपिक के अंदर एंटर करने के लिए I have uploaded the revision lecture. And मैं बताऊं रिवीजन लेक्चर जो है वो कहां से मिलेंगे। तो रिवीजन लेक्चर के लिए आपको क्या जाना, कहां जाना पड़ेगा, यूट्यूब चैनल पे जाना पड़ेगा। और यूट्यूब चैनल पे एक बंदे का यूट्यूब चैनल है, that is the CA Bhanwar Borana करके नाम है उसका। और CA Bhanwar Borana नाम है, उस चैनल को जाके पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को जो है वो क्लिक कर दीजिए। एंड आप क्या करिए, ये जो वीडियो है इसको भी लाइक कर दीजिए। अब आप एक काम करेंगे, उसमें प्लेलिस्ट में जाएंगे और प्लेलिस्ट में जाएंगे तो यहाँ पे देखिए एक रिविजन की प्लेलिस्ट दिख रही है जनवरी 2025 की, that is CA inter revision January 2025 की प्लेलिस्ट। एक बात बताऊं, ये प्लेलिस्ट को आप फॉलो कर दो, कम से कम इसमें जो वीडियोस है ना वो 10 बार देख लो करके, ठीक है, 10 बार देख लो, जहां भी चल रहे हो ऐसे ही टाइम पास कर रहे हो थोड़ी देर, 20 मिनट में टॉपिक हो जाएगा। आप देखोगे तो आपका हाउस प्रॉपर्टी का टॉपिक है वो आपका 31 मिनट्स में हो जाएगा, सैलरी का टॉपिक है वो 1 आवर 27 मिनट्स में हो जाएगा, आपका residential status scope of total income 38 minute में हो जाएगा, और अगर आप इसको भी स्पीड करके देख लोगे तो और भी जल्दी हो जाएगा। तो गाइज ये जितने भी आपके लेक्चर्स हैं ना, ये आपके एग्जाम के लिए रिलेवेंट है, आप ये देख लेना। आपका डाउट ये रहेगा कि सर एक बात बताओ, अभी निर्मला सीतारमण जी कुछ टाइम पहले बजट लेके आई थी फेब 2024 में एज वेल एज जुलाई 2024 में, क्या वो हमारे एग्जाम के लिए रिलेवेंट है कि नहीं? आपके एग्जाम के लिए रिलेवेंट नहीं है। आपके एग्जाम के लिए वही रिलेवेंट है जो मैंने आपको पढ़ाया था। तो जो मैंने आपको क्लासेस में पढ़ा रखा है वही आपको फॉलो करना है करके, ठीक है। तो ये रिवीजन लेक्चर है। आपको क्या करने का, जब भी आप पढ़ने बैठते हो ना तो सबसे पहले आप क्या करो, जब आप पढ़ने बैठते हो तो सबसे पहले आप एक काम करो कि इस रिवीजन लेक्चर को देख लो। और जैसे ही आप रिवीजन लेक्चर को देखोगे ना, तो रिवीजन लेक्चर को देखने के बाद आप उस टॉपिक के अंदर एंटर कर जाओगे। फिर आप फटाफट अपने क्लास के नोट्स और क्वेश्चंस है उसको आप देख लीजिए। ऐसे आपको प्रैक्टिस करनी है पूरे Direct Tax की करके, ठीक है। अब एक बात समझना, ये मटेरियल आपको फॉलो करना है, इसके अलावा कुछ भी फॉलो करने की जरूरत नहीं है। लेकिन गाइस आपके लिए बहुत बढ़िया चीज बताऊं, इस बार इस बार आपके लिए बहुत सारी आरटीपी और एमटीपी है जो आईसीएआई की है। और देखो एग्जाम आईसीएआई लेता है, तो आईसीएआई का मटेरियल आपको ढंग से फॉलो करना है, स्टडी मैट देखने की जरूरत नहीं है। लेकिन गाइस मैं आपको बताऊं, देखो आप है ना आरटीपी और एमटीपी।
और आरटीपी और एमटीपी जो है कौन सी वाली, मई वाली, सितंबर वाली एंड जनवरी वाली, तीनों। जनवरी एग्जाम के लिए आपके लिए आएगी आरटीपी एमटीपी। मई सितंबर ऑलरेडी ऑनलाइन अवेलेबल है। आप एक काम करो, डाउनलोड करो और उसको अच्छे से रिवाइज कर लो, क्योंकि जब आप पूरा सिलेबस जब कंप्लीट कर लोगे ना, तो पूरा सिलेबस कंप्लीट करने के बाद कम से कम आपको दो तीन पेपर तो देने चाहिए। अब आप बोलोगे सर पेपर कौन से दे, कहां से दे, आप दोगे, अरे मैं क्या दूं, आईसीएआई ने इतने सारे पेपर दे रखे हैं। तो आप एक काम करो ना, मॉक टेस्ट पेपर जो मई वाले और सितंबर वाले, मई के दो पेपर है मॉक टेस्ट के एंड सितंबर के दो पेपर है मॉक टेस्ट के, अगर उसमें से उठा के अगर आप कर लोगे ना, आपका काम बन जाएगा। और मैं बताऊं, मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लगता है, कभी-कभी ऐसा लगता है कि शायद हो सकता है आरटीपी में जो मई और सितंबर में दे रखा था ना, वो जनवरी के एग्जाम में कुछ आ सकता है और आता है एग्जाम में, तो उसको आप स्किप मत करना। तो आप क्या करेंगे, पहले टॉपिक को रिवाइज कर दो, सब्जेक्ट को कंप्लीट कर लो। जब आपका पहला रिवीजन हो गया, फिर दूसरा रिवीजन हो गया, फिर आप टेस्ट पेपर दे दो। अगर पहले रिवीजन के बाद देना है तो एक टेस्ट सीरीज दे दो और उसके बाद में देना है तो दूसरा टेस्ट सीरीज दे दो करके, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, जो आरटीपी एमटीपी है उसको आप गो थ्रू करेंगे। एंड गाइज एक बात बताऊं ना, अगर आप इतना कर लेते हैं, आपका तीन बार अगर टॉपिक सब्जेक्ट का रिवीजन होता है, मटेरियल आप जो फॉलो करने के लिए मैंने बोला है टैक्स के लिए, वो आप फॉलो करिए, हर सब्जेक्ट के लिए आप अपने अपने हिसाब से प्लानिंग करिए। एंड उसके बाद आरटीपी एमटीपी जो है मई सितंबर जनवरी वाला, कोई अमेंडमेंट नहीं है आपके एग्जाम के लिए, आपके एग्जाम के लिए कोई भी अलग से अमेंडमेंट नहीं है। ये मई सितंबर जनवरी वाला है, ये आपको करने का है। अगर कुछ अमेंडमेंट हुआ तो मैं आपको बता दूंगा करके, ठीक है। लेकिन एक चीज समझना, जो इंटरमीडिएट वाले बच्चे हैं उनको है ना एक चीज ध्यान रखना, एक तो वो पता है तुमको इंटरमीडिएट वाले बच्चे जो है उसमें एक चीज ध्यान रखना जो मैं आपको बता रहा हूं, ये ध्यान रखना। एक तो आपको वो सैलरी में जो अमेंडमेंट है ना, एक पता है तुमको हाउस फैसिलिटी वाला, वो हाउस फैसिलिटी वाले में अमेंडमेंट हुआ और उसमें क्या हुआ, सैलरी में जो हाउस फैसिलिटी वाला अमेंडमेंट हुआ उसमें क्या हुआ कि पहले जो अलग था और उसके बाद में वो सितंबर से अलग हो गया। तो इसको लेके क्लेरिफिकेशन मैंने इस वीडियो में भी दे रखा है, वो आप देख सकते हैं करके, ठीक है। सो इंटर एडेंडम करके जो है उसमें भी आपको मिल जाएगा, ये जो इंटर एडेंडम करके जो वीडियो है इसमें भी आपको मिल जाएगा करके, ठीक है। एंड उसके साथ साथ में आपको मैंने इसके लिए एक छोटा सा एक सात मिनट का वीडियो और बना दिया है, ये परक्यूजिट वाला जो हाउस फैसिलिटी का डाउट है ये यहाँ पे भी मिल जाएगा, उससे आप देख लीजिए। एक और चीज आप ध्यान रखिए, और मैं आपको ये अमेंडमेंट बता रहा हूं, इसको पहले इंटरप्रिटेशन का इशू था, पहले इसको अलग मानते थे, अब इसको थोड़ा अलग से इंटरप्रेट किया जा रहा है, तो मैं आपको बता रहा हूं, समझने की कोशिश करता हूं। गाइस अगर आप 115 बीएसी लेते हो, ये ध्यान देना मैं जो बोलने जा रहा हूं, 115 बीएसी लेते हो तो मैंने आपको क्या बताया था, डिफॉल्ट टैक्सेशन रिजीम है 115 बीएसी। देखो 115 बीएसी में जो सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी रहती है हाउस प्रॉपर्टी में, उसमें तो इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलेगा ही नहीं अंडर सेक्शन 24 बी।
तो 24 बी में इंटरेस्ट का डिडक्शन आपको मिलेगा ही नहीं। तो भैया एसओपी के केस में तो आपका हमेशा इनकम नील ही आएगा। लेकिन गाइज अगर मान लो आपका एलओपी है या फिर डीएलओपी है, एलओपी का मतलब let out property, DLOP means deem to be let out property. तो गाइज ध्यान रखना एलओपी डीएलओपी में आपका इंटरेस्ट अलाउ होगा, answer is yes, interest allow होगा। अब एक बात समझना, एलओपी डीएलओपी जो है उसका अगर आपका लॉस आ गया, लॉस आ गया तो आपको पता है एलओपी डीएलओपी मतलब ये हाउस प्रॉपर्टी का लॉस आ गया, तो हाउस प्रॉपर्टी का लॉस एलओपी डीएलओपी की वजह से आया। तो आपको पता है 115 बीएसी अगर नहीं लेते हो, मतलब नॉर्मल प्रोविजन के हिसाब से इसको आप किसी दूसरे हेड से सेट ऑफ कर सकते हो, answer is yes up to 2 lakh. लेकिन गाइस ध्यान रखना, अगर आप 115 बीएसी लेते हो तो it is not allowed to set off, not allowed to set off against any other head, against any other head, किसी और हेड के सामने इसको सेट ऑफ नहीं कर सकते। लेकिन हमने पहले ये बोलते थे कि चलो इसको किसी और हेड के सामने सेट ऑफ नहीं कर सकते, बट आप इसको कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो और अगले 8 साल तक हाउस प्रॉपर्टी की इनकम से सेट ऑफ कर सकते हैं। आंसर इज नो, इसको कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते भाई। एक तो इसको किसी और हेड के सामने सेट ऑफ नहीं कर सकते, अगर हाउस प्रॉपर्टी हेड का इनकम है तो उसको सेट ऑफ कर दो, किसी और हेड से बिल्कुल भी सेट ऑफ नहीं होगा। एंड गाइज ये जो चीज बता रहा हूं ना, ये थोड़ा इंटरप्रिटेशन का इशू था और अब इंस्टीट्यूट ने भी इसको क्लियरिफाई किया है कि it is not allowed to carry forward, not allowed to carry forward, इसको आप कैरी फॉरवर्ड भी नहीं कर सकते। तो देखो मैंने आपको क्या बोला, समझने की कोशिश करना। अगर 115 बीएसी लेते हो और हाउस प्रॉपर्टी का लॉस हो जाता है, सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी में लॉस आएगा ही नहीं क्योंकि वहां इंटरेस्ट ही नहीं है, तो यहां पे नील आएगा हमेशा। बट एलओपी डीएलओपी में लॉस आ सकता है। अगर लॉस आया तो एलओपी डीएलओपी हाउस प्रॉपर्टी का लॉस है वो किसी और हेड से सेट ऑफ नहीं होता। और दूसरी चीज ध्यान रखना कि इसको आप कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते, कैरी फॉरवर्ड अलाउ नहीं है करके, ठीक है। तो ये एक क्लेरिफिकेशन आपको मैं आपको बताने वाला था, तो ये मैंने आपको बता दिया करके, ठीक है। चलिए गाइस, तो गाइस आपको जो मैंने बताया वो आप ध्यान रखिए और जैसा मैंने बोला वैसे आप पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि टैक्सेशन का पेपर है, इजी आएगा इस बार। इस बार जनवरी में इजी आएगा क्योंकि मई में इजी था, सितंबर में थोड़ा डिफिकल्ट था। सितंबर ने आपके दोस्तों ने दिया होगा तो पता रहेगा थोड़ा डिफिकल्ट था, बट डोंट वरी, अभी जो जनवरी में पेपर होने वाला है वो टैक्स का पेपर ईजी रहेगा, आप आराम से अच्छा स्कोर कर पाओगे। एंड गाइस सुपर 30 क्वेश्चन मैंने जो सितंबर के लिए दिए थे वही आपके लिए भी है, तो आप चाहे तो सुपर 30 क्वेश्चन भी देख सकते हो, उसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट है वो रिवाइज हो जाएंगे आपके। तो दैट दैट डिपेंड्स ऑन कि आपके पास टाइम फ्रेम कितना है। अगर टाइम सफिशिएंट है, बहुत बार रिवीजन कर चुके हैं तो सुपर 30 क्वेश्चन देख लो, M T P R T वगैरह देख लो, बट अगर रिवीजन ही नहीं हुआ तो पहले अच्छे से रिवीजन करो, फिर आप एक दो टेस्ट पेपर दे देना, और साथ में जो है वो आरटीपी मई नवंबर, मई सितंबर एंड जनवरी का आपको देखना है करके, ठीक है। चलो thanks a lot people, आज के लिए इतना बहुत है, बट मैं बताऊं पढ़ते रहना, अगर ढंग से पढ़ाई किया ना, बस थोड़ा सा टाइम और है, दो तीन महीने और पढ़ाई ढंग से करनी है, और ये दो महीने आपने ढंग से पढ़ाई कर ली ना तो भाई साहब सीए फाइनल में अच्छी फर्म में आर्टिकलशिप करेंगे, मजे करेंगे। फिर फाइनल का एग्जाम है वो आएगा दो साल बाद, क्या फ़र्क पड़ता है, दो ढाई साल तक वो तो अच्छे से आर्टिकलशिप करेंगे, ज़िंदगी जिएंगे। बट मैं बता दूं अभी थोड़ा अच्छा सा एफर्ट लगा लो, अब आप ऐसी ज़िंदगी जी लो कि यार कोई नहीं चाहता इतनी मेहनत करना, बट एक बार कर लो, एक बार ही तो करनी है। देखो मेहनत एक बार तो करनी ही पड़ेगी, अभी एक बार कर लो और एक बार करके जनवरी में पास हो जाओ, और रिजल्ट अच्छा रहने वाला है जनवरी का। जनवरी का result will be very good, जैसा मई 2024 का रिजल्ट था वैसा जनवरी का रिजल्ट रहने वाला है, अच्छा रहने वाला है। बस अपने एफर्ट डाल दो और खुश रह के पढ़ो यार, एकदम जिंदा दिल से करके, ठीक है। ऐसा स्ट्रेस लेके, ऐसे दिमाग में बोझ लेके नहीं, ठीक है। कभी घंटा पर घूमने भी चले गए तो चलेगा, ठीक है। अपने फ्रेंड्स को फोन करके फालतू की बातें कर दो, टाइम पास कर लो, खुश रहो, थोड़े हंसते रहो करके, ठीक है। एंड उसके बाद में आप पढ़ाई करो और बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, स्ट्रेस नहीं लेना है। ज़्यादा स्ट्रेस आता है कभी तो आप वॉक करने चले जाओ, किसी से बात कर लो, घर वालों के पास मिल लो, मोबाइल को फेंको करके, ठीक है। मोबाइल से और ज़्यादा स्ट्रेस आता है, ये ध्यान रखना। मोबाइल को है ना एकदम आग लगा दो आप लोग करके, मोबाइल से ज़्यादा स्ट्रेस आता है तो मोबाइल ज़्यादा नहीं देखने का, जहाँ ज़रूरत है वहाँ पे मोबाइल देखने का, बाकी Social Media वगैरह है वो आपको कुछ भी नहीं देखना है अभी, ठीक है। चलो thanks a lot people, that's enough for today from my side. See you in the CA final and best of luck for your CA intermediate.